नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का VidyaGram में। प्यारे दोस्तों, आज हमारा ये दूसरा क्लास है, यानी इससे पहले हम एक क्लास कर चुके हैं जिसमें हम इंट्रोडक्शन पढ़े थे biology के। आज हम शुरू करने वाले हैं कोशिका। जैसे कि पहले ही क्लास में हमने आप लोगों को बता दिया था कि सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन किए, उसके बाद पहला जो चैप्टर हमारा शुरू होने वाला है वो है कोशिका, दूसरा हमारा होगा ऊतक। कोशिका और ऊतक पढ़ने के बाद फिर आपसे कमेंट के माध्यम से ये पूछ लिया जाएगा कि आगे कौन सा चैप्टर आप शुरू करना चाहते हैं। तो उसी क्रम में हम आज आप लोगों के सामने उपस्थित हो चुके हैं कोशिका के कुछ क्वेश्चन लेकर के। जैसे कि पहले ही हमने आप लोग को पहले क्लास में बताया कि आपको कुछ भी लिखने की ज़रूरत है नहीं है और कुछ भी याद करने की ज़रूरत नहीं है। याद करने की ज़रूरत इसलिए नहीं है क्योंकि हम इसमें क्वेश्चंस के माध्यम से यानी कि चैप्टर को कवर करने वाले हैं, इसलिए कोई भी टर्म बार-बार आपके सामने आएगा और आपको ईजिली याद हो जाएगा, और अगर याद हो ही गया तो फिर लिखने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, तो आप लोग एकदम शांति से शांत जगह पे खुली वातावरण में आप लोग मोबाइल में ईयरफोन डालिए और अपने कान में लगा करके और ध्यान से सुनते रहिए। ठीक है, तो चलिए हम शुरू करते हैं अपनी क्लास की पहली क्वेश्चन। ठीक है, देखिए ये हमारा पहला क्वेश्चन है कोशिका से। ठीक है, कोशिका के अध्ययन को क्या कहा जाता है, यानी कि सबसे बेसिक क्वेश्चन यही है, कोशिका के अध्ययन को क्या कहा जाता है। तो ऑप्शन है साइटोलॉजी, हिस्टोलॉजी, हिमेटोलॉजी और कैलोलॉजी। तो देखिए कोशिका को हम इंग्लिश में cell कहते हैं। ठीक है, कोशिका को हम इंग्लिश में cell कहते हैं। तो cell का अध्ययन साइटोलॉजी कहलाता है, यानी कि कोशिका के बारे में, कोशिका के संरचना, संरचना के बारे में, यानी कि स्ट्रक्चर के बारे में और जो आंतरिक जानकारी होती है उसके बारे में हमें पढ़ना साइटोलॉजी कहलाता है। तो कोशिका का अध्ययन साइटोलॉजी कहलाता है। इसके बाद हिस्टोलॉजी क्या होता है, तो देखिए बहुत सारे कोशिकाओं का अगर ग्रुप बन जाता है और सारे कोशिकाओं का ग्रुप मिल करके एक ही प्रकार के काम करे तो वो हमारा ऊतक होता है। ठीक है, वो हमारा ऊतक हो जाता है और ऊतक के अध्ययन को हम कहते हैं हिस्टोलॉजी। ठीक है, तो कोशिका के अध्ययन को साइटोलॉजी, ऊतक के अध्ययन को हिस्टोलॉजी। हिमेटोलॉजी, हिमेटोलॉजी का मतलब है ये रक्त का अध्ययन, यानी कि हमारे शरीर की रक्त की बनावट, संरचना और उसके कार्य के बारे में पढ़ना हिमेटोलॉजी कहलाता है। उसी के बाद एक है कैलोलॉजी। कैलोलॉजी में हम मानव के सौंदर्य के बारे में पढ़ते हैं, यानी कि रूपरेखा आदि के बारे में पढ़ते हैं, तो ये हमारा कैलोलॉजी में आ जाता है। तो हमारा पहला क्वेश्चन था कोशिका के अध्ययन, तो कोशिका के अध्ययन को कहते हैं हम साइटोलॉजी। ठीक है, तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और आप लोग पहले कोशिका के बारे में जान लीजिए। और एक बार और बताएं आपको कि कोशिका दो प्रकार का होता है, एक होता है प्रोकैरियोटिक और दूसरा होता है यूकैरियोटिक, ठीक है। प्रोकैरियोटिक होते हैं जो अविकसित जीव होते हैं, उनमें प्रोकैरियोटिक कोशिका पाया जाता है। और यूकैरियोटिक किसमें पाया जाता है? हम जैसे विकसित जीव में, जैसे कि गाय, भैंस, पादप, मनुष्य, स्तनधारी, यानी इन सब में यूकैरियोटिक टाइप का कोशिका पाया जाता है, यानी कि विकसित टाइप का कोशिका पाया जाता है, ठीक है। तो चलिए हम कोशिका, यही हमारा कोशिका का स्ट्रक्चर, और ये एक यूकैरियोटिक कोशिका है, ठीक है। यूकैरियोटिक यानी विकसित कोशिका है, इसमें सारे कोशिकांग पाए जाएंगे। और प्रोकैरियोटिक भी आ, आगे आने वाला है, और उसमें देखिएगा कि दो चार अंग है और उसी से अपना काम करता रहता है। लेकिन प्रोकैरियोटिक जो है वो एक विस्तृत और विकसित कोशिका है। तो देखिए प्रोकैरियोटिक में एक सुस्पष्ट केंद्रक पाया जाता है, यानी कि स्पष्ट रूप से दिखने वाला। ये आपका क्या है? ये न्यूक्लियस है, ठीक है। आपको यहाँ सब कुछ दिखा, यहाँ लिखा दिखा है न्यूक्लियस, यहाँ पे लिखा हुआ है। इसके बाद ये जो न्यूक्लियस के चारों ओर पाया जाता है ये है आपका आर ई आर या फिर एस ई आर, यानी कि रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम या फिर स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, जिसे हिंदी में हम कहते हैं खुरदरी अंतर्द्रव्यीय जालिका या फिर स्मूथ को क्या कहते हैं, चिकनी अंतर्द्रव्यीय जालिका, यानी कि ये अंतर्द्रव्यीय जालिका है। यहाँ पे दिखा लिखा होगा कहीं पे, देख लेते हैं कहाँ पे है, ये रहा, ये है रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। यानी कि अब रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्या होता है और स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्या होता है। देखिए ये है आपका एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, अगर उसके ऊपर राइबोसोम के छोटे छोटे अणु लगे हुए हैं तो वो खुरदरा दिखेगा और वो हो जाएगा रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। और अगर छोटे छोटे राइबोसोम के अणु नहीं लगे हुए हैं तो वो हो जाएगा स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है। इसके बाद ये देखिए ये है माइटोकॉन्ड्रिया। इसके बाद आपको यहाँ पे दिख रहा होगा सेंट्रियोल्स, फिर सेंट्रोसोम दिख रहा होगा, लाइसोसोम आपको दिख रहा होगा। ये सारे के सारे कोशिका अंग जो है, कोशिका के जो अंग हैं, सेल और सेल ऑर्गेनेली है, इन सब के बारे में हम आगे अध्ययन करने वाले हैं। तो आपको एक स्ट्रक्चर देख लीजिए ताकि आपको बेसिक आइडिया हो जाए कि आखिर हमें कोशिका में क्या-क्या पढ़ना होता है, ठीक है। तो ये आपका कोशिका का जो है चित्र है। अगला क्वेश्चन है, प्रोकैरियोटिक कोशिका का अपरिभाषित केंद्रक क्षेत्र क्या कहलाता है। जैसे कि हमने बताया कि यूकैरियोटिक कोशिका जो होता है उसमें जो केंद्रक होता है वो एकदम स्पष्ट होता है और विकसित होता है, लेकिन प्रोकैरियोटिक कोशिका जो होता है, जो कि अविकसित जीव में पाए जाते हैं, छोटे-छोटे जीवों में, एक कोशिकीय जीवों में पाया जाता है, उसमें जो केंद्रक है वो केंद्रक विकसित नहीं होता, यानी कि उसके अंदर जो डीएनए, आरएनए ये सब सुस्पष्ट रूप से आपको दिखने वाला नहीं है। तो उसमें अपरिभाषित रूप से एक केंद्रक जैसे ऐसे घुमा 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 के क्रोमेटिन जैसा द्रव्य पड़ा रहता है, तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे हम इंग्लिश में कहते हैं न्यूक्लियोइड, और न्यूक्लियोइड को हिंदी में हम कहते हैं केंद्रकाभ। तो प्रोकैरियोटिक कोशिका का जो केंद्रक होता है उसे केंद्रकाभ कहते हैं, क्योंकि उसमें विकसित रूप से नहीं होता, इसलिए उसे हम केंद्रक नहीं कहते बल्कि केंद्रकाभ कहते हैं। तो केंद्रक हो जाएगा यूकैरियोटिक में और केंद्रकाभ हो जाएगा प्रोकैरियोटिक में। और माइटोकॉन्ड्रिया तो कोशिका का अंग है, और न्यूक्लिक अम्ल क्या है? तो न्यूक्लिक अम्ल आप लोगों ने डीएनए आरएनए के बारे में सुना होगा। जैसे डीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है? डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, तो यही न्यूक्लिक एसिड है।
आरएनए का क्या होता है, राइबोज न्यूक्लिक एसिड। तो ये न्यूक्लिक अम्ल से ही डीएनए और आरएनए का निर्माण होता है, जो कि केंद्रक में पाया जाता है, ठीक है। तो ये प्रोकैरियोटिक कोशिका में जो केंद्रक होता है उसे केंद्रकाभ कहते हैं। और केंद्रक किसे कहते हैं? केंद्रक कहते हैं जो यूकैरियोटिक में पाया जाता है, ठीक है। और प्रोकैरियोटिक का आप चित्र देख लीजिए। देखिए ये एक प्रोकैरियोटिक सेल है, ये जो सेल है ये एक प्रोकैरियोटिक सेल है। इसमें देखिए ये जो इस तरह से घुमा घुमा पदार्थ है यही है केंद्रकाभ, यानी कि न्यूक्लियोइड्स। इंग्लिश में हम इसे न्यूक्लियोइड्स कहते हैं। आ, केंद्रक को हिंदी में, इंग्लिश हिंदी में तो हम केंद्रक ही कहते हैं, इंग्लिश में कहते हैं उसको न्यूक्लियस, लेकिन केंद्रकाभ को इंग्लिश में कहते हैं न्यूक्लियोइड्स। इसमें स्पष्ट रूप से केंद्रक नहीं पाया जाता, जबकि यहाँ देख लीजिए ये जो आपका प्रोकैरियोटिक है इसमें ये केंद्रक जो है कितना स्पष्ट रूप से दिख रहा है। इसमें डीएनए आरएनए सब कुछ होगा अगर जूम करके इसको माइक्रोस्कोप में देखें तो। और अगर इसको देखेंगे माइक्रोस्कोप में तो ये इस तरह से ऐसे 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 घुमा घुमा एक क्रोमेटिन पड़ा हुआ है, ठीक है। और इसमें पाया ही क्या जाता है एक प्रोकैरियोटिक कोशिका में, ये हो जाएगा आपको ये विलाई यानी कि सीलिया जिसके मदद से ये चलता है, ये हो जाएगा न्यूक्लियाइड जिसके मदद से ये अपने आप को मतलब डिवाइड डिवाइड करता है। उसके बाद इसमें एक राइबोसोम पाया जाता है जिससे ये प्रोटीन बनाता है और इसका निर्माण होता है। और इसको चाहिए ही क्या, बस हो गया। तो प्रोकैरियोटिक जो है वो एकदम अविकसित टाइप का होता है और अपने शरीर में पाया नहीं जाता है, ठीक है ना। और यूकैरियोटिक जो है वो पूरी तरह से विकसित होता है। तीसरा क्वेश्चन है, कोशिका में लिपिड अणुओं का संश्लेषण किसके द्वारा होता है? देखिए लिपिड शब्द जो है इसको हम आम भाषा में कहते हैं फैट, यानी कि हम लिपिड को आम भाषा में फैट कहते हैं या फिर वसा कहते हैं। लेकिन जो डॉक्टरी भाषा में या फिर जो साइंटिस्ट लोग अपना प्रयोग उयोग करते हैं तो वहाँ पे वसा और फैट ना बोल करके इसे लिपिड पुकारा जाता है, क्योंकि ये सुनने में थोड़ा प्रोफेशनल लगता है। तो लिपिड का साधारण सा शब्द फैट है, यानी कि वसा है। जो तेल घी को आप अगर छुइएगा तो आपको चिकनाहट चिकनाहट सा लगेगा, यानी कि वसा भी वैसा ही होता है और तेल घी में भी वसा भरपूर मात्रा में पाया जाता है। देखिए कोशिका में लिपिड यानी वसा अणुओं का संश्लेषण किसके द्वारा होता है? तो देखिए कोशिका के अंदर पाया जाता है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, यानी कि अंतर्द्रव्ययी जालिका। यहाँ पे दिखा है अंतर्द्रव्ययी जालिका। तो केंद्र मतलब कोशिका में पाया जाता है अंतर्द्रव्यीय जालिका, लेकिन अंतर्द्रव्यीय जालिका दो प्रकार का होता है, जैसे कि आपको पहले बताया, एक स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम यानी कि चिकनी अंतर्द्रव्यीय जालिका, और दूसरा रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम यानी कि खुरदरी अंतर्द्रव्यीय जालिका। तो देखिए इस तरह से ऐसे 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 अंतर्द्रव्यीय जालिका पड़ा रहता है, लेकिन इसके ऊपर राइबोसोम के छोटे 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 अणु पाए जाते हैं। तो जिस पे छोटे छोटे राइबोसोम के अणु पाए जाएंगे तो वो हो जाएगा खुरदरी अंतर्द्रव्यीय जालिका। और जो राइबोसोम होता है वो प्रोटीन का निर्माण करता है, लेकिन यहाँ पूछ रहा है लिपिड का निर्माण। और जिस एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम यानी कि अंतर्द्रव्यीय जालिका पर ये राइबोसोम नहीं पाए जाते हैं वो चिकना होता है, क्योंकि दिखने में लगेगा जैसे ऐसे मान लीजिए ये लकीर है, इसके ऊपर दो चार ऐसे बिंदु दे दिए तो ये खुरदरा लग रहा है, लेकिन अगर इस ये बिंदु को हटा दें तो ये एकदम स्मूथ लगने लगेगा। तो स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो होता है वो लिपिड का संश्लेषण करता है, यानी कि वसा का संश्लेषण करता है। तो यहाँ कोशिका में पूछ रहा है कि लिपिड अणुओं का संश्लेषण किसके द्वारा होता है, तो वो होता है चिकनी अंतर्द्रव्यीय जालिका, यानी कि स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, जिसे शॉर्ट में एस ई आर भी कहते हैं, ठीक है। और रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को आर ई आर कहा जाता है। तो इसका सही आंसर है चिकनी अंतर्द्रव्यीय जालिका, यानी कि स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ये लिपिड का संश्लेषण करता है, ठीक है। और ये रुक्ष तो बता दिए, ये प्रोटीन का संश्लेषण करता है। गोल्जी उपकरण ये मतलब इस बात का डिसाइड करता है कि कहाँ पे वसा जाएगा, कहाँ पे प्रोटीन जाएगा, इस सब का जो निर्धारण करता है ये गोल्जी उपकरण करता है। क्लोरोफिल ये तो आपको प्रकाश संश्लेषण में मदद करता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, कोशिका की प्रोटीन फैक्ट्री किसे कहते हैं? अभी जो आपको बताया ये राइबोसोम, यानी कि राइबोसोम जो है वो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पर यानी कि अंतर्द्रव्यीय जालिका पर पड़ा रहता है और वहाँ पे प्रोटीन का संश्लेषण करता रहता है, तो इसीलिए प्रोटीन का फैक्ट्री हम राइबोसोम को कहते हैं। इसका आंसर तो मिल गया। अब बाकी के ऑप्शन देख लेते हैं। ये लाइसोसोम, आप लोगों ने सुना होगा कोशिका की आत्महत्या की थैली या फिर एटम बम, तो यही ये लाइसोसोम ही है जिसे हम एटम बम कहते हैं, क्योंकि इसमें हाइड्रोलिटिक एंजाइम पाया जाता है जो कि बहुत ही ज़्यादा क्रियाशील होता है, यानी कि अगर वो कोशिका में फट जाए तो पूरी की पूरी कोशिका को गला के ख़त्म कर देता है। तो इसका प्रयोग होता है, जैसे मान लीजिए कुछ ऐसा कोशिका में चला गया पदार्थ जो कि कोशिका के लिए हार्मफुल है, यानी कि नुकसान करने वाला है, तो उसको ये लाइसोसोम मार देता है। और अगर वही हार्मफुल पदार्थ कुछ ज़्यादा हो जाता है तो ये लाइसोसोम खुद ही फट जाता है और खुद के फटने से पूरा का पूरा कोशिका जो है वो गल जाता है। तो इसीलिए कोशिका का जो आत्महत्या की थैली या फिर एटम बम कहते हैं वो लाइसोसोम को कहते हैं, ठीक है। राइबोसोम तो जान लीजिए, ये कोशिका की प्रोटीन फैक्ट्री यानी प्रोटीन का निर्माण करता है। उसके बाद माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया जो है ये कोशिका के लिए ऊर्जा का निर्माण करता है, यानी कि कोशिका में, पूरे कोशिका में अगर सिर्फ ऊर्जा का निर्माण की बात करें तो ये सिर्फ माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। देखिए माइटोकॉन्ड्रिया में ग्लूकोज में ऑक्सीजन जुड़ेगा, उसके बाद टूटने के बाद वो जल, कार्बन डाइऑक्साइड और ऊर्जा का निर्माण करेगा, जो ऊर्जा एटीपी के फॉर्म में यानी कि स्टोर हो जाएगा। तो ये एटीपी का निर्माण कौन करता है, तो माइटोकॉन्ड्रिया करता है। इसलिए माइटोकॉन्ड्रिया को पावर हाउस ऑफ सेल यानी कि कोशिका का शक्ति गृह के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो ये एटीपी का निर्माण करता है जिससे हमारा कोशिका को एनर्जी मिलता है, वो अपना काम करता है, फिर हम लोग भी काम करते हैं, हमें भी एनर्जी मिलता है, ठीक है। उसके बाद हरित लवक, ये हरित लवक जो है ये क्लोरोप्लास्ट में पाया जाता है, यानी कि हरित लवक ही क्लोरोप्लास्ट है, और ये पादप कोशिका में पाया जाता है जो कि हमारा प्रकाश संश्लेषण के लिए जिम्मेदार है और इसी से भोजन बनाता है पेड़ पौधा, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, यह कोशिका का शक्ति गृह अभी जो बताएं, देखिए इसीलिए हमने कहा था आपको कुछ भी याद करने की आपको, आपको आवश्यकता नहीं है, सिर्फ आप शांति से बैठ करके सुनते रहिए और लिखने की भी आवश्यकता नहीं है, क्योंकि देखिए वही बात कितना बार आपके सामने आ गया। जैसे हमने लाइसोसोम के बारे में बता दिया, केंद्रक के बारे में बता दिया, कोशिका भित्ति नया है और माइटोकॉन्ड्रिया, इन तीनों के बारे में तो हम पहले ही पढ़ रहा है अभी जस्ट दो क्वेश्चन पहले। तो देखिए यहाँ कह रहा है कोशिका का शक्ति गृह किसे कहते हैं, तो ये तो आप जान गए माइटोकॉन्ड्रिया को। क्यों? क्योंकि इसमें ग्लूकोज जो है, इसमें ग्लूकोज के अणु के साथ ऑक्सीजन जुटता है, उसके बाद जल बनता है, एटीपी बनता है और साथ में साथ CO2 मुक्त हो जाता है। तो ये इसका फॉर्मूला रहता है। तो देखिए कोशिका का शक्ति गृह माइटोकॉन्ड्रिया, क्योंकि ये एटीपी बनाता है। इसके बाद कोशिका भित्ति, तो जैसे कि आपने पहले वाला कोशिका देखा होगा, अभी दिखा देते हैं आपको, एक सेकेंड। ये देखिए, ये जो कोशिका का बाहर वाला जो हिस्सा है, ये कोशिका का बाहर वाला हिस्सा जो है, इसे कहते हैं हम cell membrane. यहाँ पे लिखा हुआ है cell membrane, यानी कि कोशिका झिल्ली या फिर प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी कहते हैं। लेकिन ये जो है जंतु कोशिका है, तो जंतु कोशिका में कोशिका भित्ति नहीं पाया जाता है। लेकिन अगर ये पादप कोशिका होता तो यही पे सब बाहर में, सबसे बाहर में पाया जाता, पहले कोशिका भित्ति पाया जाता, उसके अंदर जाकर फिर cell membrane यानी कोशिका झिल्ली पाया जाता है। तो जो पादप कोशिका होता है उसमें कोशिका भित्ति पाया जाता है और कोशिका झिल्ली दोनों पाया जाता है, लेकिन जो जंतु होता है उसमें पादप कोशिका की तरह कोशिका भित्ति नहीं पाया जाता, ठीक है। यही तो कोशिका भित्ति जो है वो पादप कोशिका में पाया जाता है और जंतु कोशिका में नहीं पाया जाता है। इसके बाद हो गया केंद्रक। केंद्रक आपको दिखा दिए थे जिस तरह से प्रोकैरियोटिक में केंद्रक है ही नहीं, यानी केंद्रकाभ है, और यूकैरियोटिक में एक विकसित केंद्रक पाया जाता है जिसमें कि जेनेटिक इन्फॉर्मेशन के लिए डीन पाया, मतलब जीन पाया जाता है डीएनए में। और केंद्रक ही है जो कोशिका के विभाजन में मदद करता है, कोशिका को डायरेक्शन देता है, यानी पूरी कोशिका को नियंत्रित करने का काम किसका है, केंद्रक का काम है, ठीक है। उसके बाद लाइसोसोम के बारे में इससे पहले ही बता चुके हैं। ये एक हाइड्रोलिटिक एंजाइम से भरा हुआ थैला है, जिसमें कि बहुत ही पाचन शक्ति पाया जाता है, जिसमें कि वो अगर फूट जाए तो अपना कोशिका को ही गला देता है। तो अगर बार बार उसमें कोशिका को हानि पहुंचाने वाला पदार्थ अगर उसमें जाता रहेगा तो ये अपने आप ब्लास्ट होकर के पूरी कोशिका को ख़त्म कर देगा। इससे ये मत समझना कि इंसान की मौत हो जाएगी, नहीं, कोशिका को ख़त्म करेगा। अगर एक कोशिका ख़त्म भी हो गया तो क्या हो जाएगा, फिर दूसरा बन जाएगा। तो यही काम करता है, ये कोशिका को ख़त्म करता है, ना कि पूरे शरीर को, ना कि पूरे मानव को, ठीक है। और ये ज़रूरी भी है ताकि कोशिका साफ रहे। और ये देख लीजिए, जैसे कि इसका आंसर क्या था, इसका आंसर था माइटोकॉन्ड्रिया ना, हाँ एक सेकेंड, इसका आंसर था शक्ति गृह माइटोकॉन्ड्रिया। देखिए माइटोकॉन्ड्रिया कैसा है, ये है आपका माइटोकॉन्ड्रिया। आप लोग इसे थोड़ा सा रिलेट कर रहे होंगे प्रोकैरियोटिक कोशिका से, जिस तरह से आपने प्रोकैरियोटिक कोशिका को देखा था, ये वाला, ये, ये प्रोकैरियोटिक कोशिका, इसका स्ट्रक्चर देख लीजिए।
इसके बाद फिर इसका स्ट्रक्चर देख लीजिए, ये दोनों लगभग एक ही समान रहता है। तो क्वेश्चन ये भी पूछ लिया जाता है कि कौन सा ऐसा कोशिका का अंग है जो प्रोकैरियोटिक कोशिका के जैसे सेम दिखता है, तो ये आपका माइटोकॉन्ड्रिया हो जाएगा, यानी कि माइटोकॉन्ड्रिया प्रोकैरियोटिक कोशिका की तरह ही दिखता है। इसमें होता क्या क्या है, देखिए ये डबल मेम्ब्रेन यानी कि ये डबल झिल्ली वाला होता है, दोहरा झिल्ली से ये घिरा हुआ रहता है ये माइटोकॉन्ड्रिया। एक तो ये, ये जो बाहरी झिल्ली हो गया, यहाँ पे लिखा हुआ कहीं पे आउटर मेम्ब्रेन, ठीक है। ये आपका क्या है, ये है आपका बाहरी झिल्ली, ठीक है, आउटर मेम्ब्रेन। इसके बाद ये जो इस तरह से सांप जैसा बना हुआ है, ये इस तरह से इस तरह से ऐसे घुमा घुमा के, ये देख लीजिए, ये आपका आंतरिक झिल्ली, झिल्ली है, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं इनर मेम्ब्रेन, ठीक है। ये क्या है आपका, ये है आपका इनर मेम्ब्रेन, यहाँ, यहाँ पे दिखा होगा इनर मेम्ब्रेन, नहीं यहाँ इनर मेम्ब्रेन स्पेस लिखा हुआ है। देखिए ये इनर मेम्ब्रेन है, और देखिए बाह्य झिल्ली और आंतरिक झिल्ली के बीच में ये थोड़ा थोड़ा जगह बच जाता है, ये है इनर मेम्ब्रेन स्पेस यानी आंतरिक झिल्ली के स्थान। इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट कोशिका में ये पूछा जाता है, मतलब ये माइटोकॉन्ड्रिया में ये पूछा जाता है क्रिस्टी। यहाँ पे एक सेकेंड हम इसको साफ कर देते हैं ताकि आपको सब कुछ फ्रेश फ्रेश दिखे। ये देख लीजिए, आपको यहाँ पे लिखा होगा ये है क्रिस्टी। क्रिस्टी क्या होता है, ये जो आंतरिक झिल्ली जो है ये कोशिक मतलब माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर अंदर धंसा आता है। जैसे देखिए ये भी अंदर धंसा हुआ है, ये देखिए कितना अंदर घुस गया है, ये सब अंदर धंसा हुआ है, यहाँ अंदर घुस गया है, ये सब, ये सारा अंदर जो धंसा हुआ यानी कि पार्ट है, इन सब पार्ट को हम क्रिस्टी के नाम से जानते हैं। यानी कि माइटोकॉन्ड्रिया के आंतरिक झिल्ली का अंदर जो धंसा हुआ होता है, उंगली जैसा प्रवर्ध निकला आता है, वो क्या कहलाता है, तो वो क्रिस्टी कहलाता है। ये सीधे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया में क्या क्या पाया जाता है, देखिए माइटोकॉन्ड्रिया में डीएनए पाया जाता है, यानी कि डीएनए दो जगह पाया जाएगा, एक न्यूक्लियस में और दूसरा माइटोकॉन्ड्रिया में। ध्यान रखिए डीएनए दो जगह, एक माइटोकॉन्ड्रिया में और दूसरा न्यूक्लियस यानी केंद्रक में, ठीक है। माइटोकॉन्ड्रिया में राइबोसोम भी पाया जाता है, यहाँ पे दिख रहा होगा आपको राइबोसोम, यानी कि राइबोसोम किस कहाँ कहाँ पाया जाता है, एक पाया जाएगा आर ई आर में, यानी कि रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम यानी कि खुरदरी अंतर्द्रव्यीय जालिका, वहाँ पाया जाएगा राइबोसोम क्योंकि वो प्रोटीन बनाता है। इसके बाद फिर दूसरा राइबोसोम कहाँ पाया जाएगा, ये माइटोकॉन्ड्रिया में पाया जाता है। राइबोसोम भी दो जगह और डीएनए भी दो जगह, ये ध्यान रखिए। राइबोसोम कहाँ, एक ठो यहाँ पे खुरदरी अंतर्द्रव्यीय जालिका और दूसरा माइटोकॉन्ड्रिया, और डीएनए कहाँ कहाँ, तो एक केंद्रक में और दूसरा माइटोकॉन्ड्रिया में, तो ये ध्यान रखिए, ठीक है। और इसके बाद ये जो आंतरिक और बाहरी झिल्ली के बीच जो होता है ये इनर मेम्ब्रेन स्पेस कहलाता है, यानी कि आंतरिक और बाहरी झिल्ली के बीच का स्थान इनर मेम्ब्रेन स्पेस। और देखिए आंतरिक झिल्ली के बाद जो ये जगह बच गया, ये सारा का सारा जो जगह बच गया उसमें भरा रहता है मैट्रिक्स, यानी कि द्रव्य जो भरा रहता है उसे मैट्रिक्स के नाम से जानते हैं, ठीक है।
इसके बाद देख लीजिए इसमें क्या क्या पाया जाता है। ये डीएनए पाया जाएगा, राइबोसोम पाया जाएगा और ये मैट्रिक्स पाया जाएगा। और इसी से ये अपना मतलब कि ऊर्जा का निर्माण करता है। यही माइटोकॉन्ड्रिया है जो हमारे शरीर के लिए यानी कि कोशिका के लिए ऊर्जा देता है और कोशिका से फिर हमारा शरीर को ऊर्जा मिलता है। तो ये माइटोकॉन्ड्रिया बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आता है हमारा कोशिका का ट्रैफिक पुलिस किसे कहते हैं। देखिए कोशिका का ट्रैफिक पुलिस कहते हैं गोल्जी काय को, जिसे कहीं कहीं गोल्जी उपकरण भी लिखा रहता है। तो गोल्जी काय को कोशिका का ट्रैफिक पुलिस कहते हैं, क्योंकि यही निर्धारित करता है कि प्रोटीन किस पे जाएगा, वसा किस पे जाएगा, संश्लेषण होने के बाद फिर कहाँ स्टोर होगा, ये सब कुछ निर्धारित करता है गोल्जी का। जिस तरह से ट्रैफिक पुलिस ये निर्धारित करता है कि कौन सी गाड़ी कहाँ जान, जानी है, ठीक है, इसी तरह से गोल्जी का जो है ये भी निर्धारित करता है कि कौन सा कोशिकांग के पास कौन सा पदार्थ जाएगा, कौन सा सब्सटेंस जाएगा। तो ये ट्रैफिक पुलिस है। फिर डीएनए क्या है, डीएनए जो है वो केंद्रक के अंदर पाया जाता है और कहाँ पाया जाता है, ये माइटोकॉन्ड्रिया में पाया जाता है। ये जो है अनुवांशिक लक्षण का इंफॉर्मेशन रखता है, ठीक है। ये अनुवांशिक जो गुण है उनको किस तरह से माता पिता से एक बच्चे में जाएगा, इन सब का निर्धारण कौन करता है, डीएनए करता है। इसके बाद फिर हो जाएगा केंद्रक द्रव्य, यानी कि केंद्रक के अंदर जो द्रव्य भरा रहता है उसे केंद्रक द्रव्य कहते हैं, और कोशिका और केंद्रक के बीच में जो द्रव्य भरा रहता है उसे केंद्रक यानी कोशिका द्रव्य कहते हैं। और केंद्रक द्रव्य प्लस कोशिका द्रव्य यानी कि सेल का जो द्रव्य होता है, यानी केंद्रक द्रव्य और कोशिका द्रव्य को मिला करके बनता है जीव द्रव्य, ठीक है। उसके बाद फिर ये केंद्रक, ये तो आप लोग जानते होंगे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन कह रहा है कोशिका की खोज किसने की। तो देखिए कोशिका की खोज की रॉबर्ट हुक ने, ध्यान रखिए। लेकिन कोशिका का जो खोज किया था रॉबर्ट हुक ने, ये मृत कोशिका का खोज किया था, यानी कि वो कोशिका जिस जो कि मरा हुआ था, यानी जीवित नहीं था वो। तो मृत कोशिका का खोज किया था रॉबर्ट हुक ने, कब, ये सोलह सौ पैंसठ में शायद किया था, हाँ हाँ, ये सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में रॉबर्ट हुक ने मृत कोशिका का खोज किया था। सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में यानी कि रॉबर्ट हुक ने कोशिका का खोज किया था, जो कि एक मृत कोशिका था। तो इसे याद करने का ट्रिक क्या है, देखिए रॉबर्ट हुक में लगा हुआ है ये हुक। आप लोगों ने देखा होगा कि आपके यहाँ जैसे कि गेहूँ, चावल या इन सब चीज़ों का अगर आप बेचते होंगे तो वहाँ से जो व्यापारी आता होगा उसके पास एक हुक रहता है, जिससे वो हुक से वो बोरा में फंसा देता है और उसके बाद फिर उसको ऊपर बोझता है। तो ये हुक से अगर किसी जीव को निकालेगा तो वो क्या जिंदा रहेगा? मान लीजिए किसी आप किसी जानवर को या फिर किसी इंसान को अगर आप हुक लगा करके बाहर निकालेंगे तो वो तो निकालते निकालते मर जाएगा। तो इसे याद करने का तरीका है कि हुक से निकाला रॉबर्ट हुक ने और कोशिका मर गया, तो यानी कि मृत कोशिका का खोज किया रॉबर्ट हुक ने। रॉबर्ट ब्राउन ये क्या किया था, ये केंद्रक का खोज किया था रॉबर्ट ब्राउन। उसके बाद टी स्वान और एम जे स्लाइडन, ये दोनों वैज्ञानिक बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिए ये एम जे स्लाइडन और टी स्वान ने ही कोशिका सिद्धांत का यानी कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादित किया था कि नई कोशिका किस तरह से बन, यानी कि कोशिका कैसा बना होता है, किस तरह से होता है, इसका काम क्या होता है, यानी कि मानव शरीर के लिए कोशिका क्यों जरूरी है, इन सब के बारे में किसने बताया था, एम जे स्लाइडन एवं टी स्वान ने बताया था। यानी कोशिका की खोज किसने किया, रॉबर्ट हुक ने, लेकिन कोशिका सिद्धांत किसने दिया, एम जे स्लाइडन एवं टी स्वान ने, ठीक है। रॉबर्ट ब्राउन ने केंद्रक का खोज किया था।
आगे चलते हैं। अगला है, जीवित कोशिका की खोज किसने किया? वो जो रॉबर्ट हुक ने किया वो मृत कोशिका, तो अब जीवित कोशिका भी होगा कोई। देखिए रॉबर्ट हुक पहले ही कट गया। जी पैलेट, देखिए जी पैलेट जो है ये खोज किया था पैलेट पार्टिकल। पैलेट पार्टिकल किसे कहते हैं? राइबोसोम को। इसीलिए यानी कि पैलेट ने राइबोसोम का खोज किया था, इसीलिए राइबोसोम को पैलेट पार्टिकल यानी कि पैलेट के कण भी कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद थियोडोर स्वान यानी कि टी स्वान, वही कोशिका सिद्धांत वाले। इसके बाद आते हैं ल्यूवेन हॉक। ये है ल्यूवेन हॉक जिसने जीवित कोशिका का खोज किया। अब इसको कैसे याद करेंगे? जैसे कि आप लोग पहले याद किया कि रॉबर्ट हुक, हुक लगा करके कोशिका को निकाला और कोशिका मर गया। उसके बाद अब ल्यूवेन हॉक, तो ल्यूवेन हॉक को याद करिए। ल्यूवेन मतलब क्या होता है? लिविंग। तो ल्यूवेन से कहीं ना कहीं आप रिलेट कर रहे होंगे लिविंग। तो लिविंग कोशिका का खोज किसने किया? तो ल्यूवेन हॉक ने किया, यानी कि लिविंग हॉक, ल्यूवेन हॉक ने खोज किया लिविंग कोशिका का। यहाँ हॉक से हुक नहीं समझ आना, क्योंकि रॉबर्ट हुक वहाँ पे स्पष्ट रूप से हुक लिखा हुआ है, यहाँ हॉक लिखा हुआ है। तो जीवित कोशिका का खोज ल्यूवेन हॉक ने किया था। एक बार इसको हम साफ कर लेते हैं। इसके बाद कुछ और बताना है इसके बारे में। देखिए ये जीवित कोशिका का खोज किया ल्यूवेन हॉक, और जी पैलेट ने पैलेट पार्टिकल यानी राइबोसोम का खोज, रॉबर्ट हुक ने मृत कोशिका का खोज, और थियोडोर स्वान ये कोशिका सिद्धांत दिया था। आगे का क्वेश्चन है, ओमिनस सेलुला ई सेलुला किसने कहा? देखिए ये अपना दूसरा भाषा का शब्द है, यानी कि ओमिनस सेलुला ई सेलुला। इसका मतलब होता है कि ओमिनस सेलुला यानी ये एक पहली कोशिका से दूसरा कोशिका का निर्माण होता है, यानी कि दूसरा नया कोशिका का निर्माण पहले से स्थित पुराने कोशिका से ही होता है। इसका मतलब है ये ओमिनस सेलुला ई सेलुला का मतलब है कि नई कोशिका का निर्माण पुराने कोशिका यानी पुराने कोशिका से ही होता है। तो ये किसने कहा था? ये कहा था रुडोल्फ विर्चो, जो डी नंबर में है, रुडोल्फ विर्चो। ब्राउन ने कोशिका के केंद्रक का खोज किया था, ल्यूवेन हॉक ने जीवित कोशिका का खोज किया, रॉबर्ट हुक ने मरे हुए कोशिका का खोज किया। और कोशिका सिद्धांत कौन सा दिया था? एम जे स्लाइडन एवं टी स्वान। तो ध्यान रखिए कोशिका का निर्माण कैसे होता है, यानी नया कोशिका का निर्माण कैसे होता है, इसका रॉबर्ट ब्राउन और टी स्वान का कोई ज्ञान नहीं था। यानी कि रॉबर्ट ब्राउन जो था, सॉरी रॉबर्ट ब्राउन नहीं, एम जे स्लाइडन और टी स्वान, स्लाइडन और स्वान को नई कोशिका का कैसे निर्माण होता है इसके बारे में कोई जानकारी नहीं था। तो ये जानकारी किसने दिया? रुडोल्फ विर्चो ने जानकारी दिया कि पहले से स्थित कोशिका से ही नया कोशिका का निर्माण होता है। ठीक है, तो नया यानी कोशिका सिद्धांत तो दे दिया था एम जे स्लाइडन और टी स्वान यानी थियोडोर स्वान, लेकिन नया कोशिका कैसे बनता है ये वो नहीं बता पाया था। तो नया कोशिका कैसे बनता है ये बताया था रुडोल्फ विर्चो ने। इसीलिए इसके बारे में एक कहावत है कि नई कोशिका का कैसे निर्माण होता है इसका नहीं था कोई ज्ञान, इसलिए हक्के बक्के रह गए स्लाइडन एवं स्वान। ठीक है, तो स्लाइडन और स्वान ने कोशिका सिद्धांत दिया, लेकिन नया कोशिका कैसे बनता है वो नहीं बता पाया। तो नया कोशिका कैसे बनता है ये बताया था रुडोल्फ विर्चो। ठीक है, चलिए दसवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
और ये दसवां क्वेश्चन है, मानव में गुणसूत्र कितने जोड़ी में पाया जाता है? ध्यान से सुनिए, मानव में गुणसूत्र कितने जोड़ी में पाया जाता है, इस बात को बढ़िया से ध्यान दीजिए। तो ऑप्शन ए है बाईस जोड़ी, ऑप्शन बी है चौवालीस जोड़ी, ऑप्शन सी है छियालीस जोड़ी और ऑप्शन डी है छब्बीस जोड़ी। तो देखिए, ना तो बाईस जोड़ी पाया जाता है, ना चौवालीस जोड़ी पाया जाता है, ना छियालीस जोड़ी पाया जाता है और ना ही छब्बीस जोड़ी पाया जाता है, यानी कि इसमें चारों ऑप्शन गलत है। अब इस ऑप्शन का सही आंसर क्या है ये आपको कमेंट में बताना है। इसमें चारों ऑप्शन गलत है, ना तो बाईस जोड़ी होगा, ना चौवालीस, ना छियालीस, ना ही छब्बीस, क्योंकि ये सभी जोड़ी में है, तो इसीलिए ये चारों ऑप्शन गलत है। आपको कमेंट में बताना है कि मानव में कितने गुणसूत्र पाए जाते हैं, यानी कि जोड़ी में बताना है कितने जोड़ी गुणसूत्र पाया जाता है। इसके बाद जो अगला क्लास होगा उसमें हम इसका आंसर देंगे, इससे पहले आपको कमेंट में ज़रूर बताना है, ठीक है। और ध्यान रखिए, अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए, इसका अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो चैनल यानी कि टेलीग्राम पे जाना है और वहाँ सर्च करना है VidyaGram, और वहाँ पे VidyaGram पे पास आकर के वहाँ ज्वाइन हो जाइए और सारा का सारा पीडीएफ ले लीजिए। क्योंकि अगर आपको कभी मन करे कि चलिए एक बार देख लेते हैं ताकि रिवीजन होता रहे, तो आप वहाँ जाकर के पीडीएफ पढ़ सकते हैं। हालांकि लिखने की ज़रूरत है नहीं, याद करने की ज़रूरत है नहीं, क्योंकि हम सारा का सारा क्वेश्चन आपको क्लास में ही याद कराएंगे, ठीक है। इसी के साथ बने रहिए और हम मिलते हैं अगली क्लास में। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।